जा रहे हैं, विजिबिलिटी ठीक ठाक है, फॉलोविंग एक मिनट, लगता है मुझे कुछ मिल गया है ये क्या है स्थी क्रिश्न घर छोड़के पस्चिम के दिशा में भरू भूमी के उस तरफ एक द्वीप में घर बनाते हैं जिसे हम द्वारका कहते हैं और जैसे ये द्वारका नगरी आप देख रहे हैं, वैसे ही एक द्वारका इस समुद्र के नीचे भी है प्रोफिसर राव और उनकी टीम ने 1979-80 में समुद्र में 560 मीटर लंबी द्वारका की दिवार की खोच की ये पक्का किसी इनसान का ही बनाया हुआ है इसकी शेप रिक्टैंगल है और ये खुद्रती नहीं हो सकता ये खुद्रती तोर पर नहीं हो सकता ये किसी इनसान का ही काम है भारते पुरातत्व सर्वेक्षन यानि आर्केलोजिकल सर्वे आफ इंडिया के निर्देशन में भारते नौसेना के गोता खुरों ने समुद्र में समाई द्वारका नगरी के अवशेशों को खुश निकाला कारव अधर्मी है उनका मारा जाना सही था लेकिन गानधारी को लगता है कि उनकी बेटों को मारने से श्रीकृषनी ने अन्याय किया है गानधारी उनको श्राप दिया है तुम्हारे यदभवंच का नाशोगा तुम्हारा नगर पी समुदर में दूब जाएगा जब एववान स्री कृष्टी किस द्वारका धाम से अपने धाम को गए हैं यहाँ पर शमुद्र ने सारी द्वारका को जलब प्लावित करने। आज भी शोद जारी है। अब देखना यह है कि द्वारका नगरी के नश्ट होने की बुथी सुलचने में और कितना समय लगता है। अबस्टी कि दिएक टेखने की बुथी है। झाल झाल